अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं एक नई रेसिपी के साथ। हम बना रहे हैं आलू shaljam और चिकन। हमें जो चीज़ें चाहिए थी वो हमने तैयार कर ली हैं और अब हम बनाना शुरू करते हैं। घी गर्म होने के लिए रख लिया है और अब हम इसमें आधा किलो चिकन और तीन प्याज डाल के इसको थोड़ी देर सात से आठ मिनट तक पकाएंगे। इसमें दो चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच नमक शामिल कर दिया है। और ये हमने इसलिए पहले शामिल कर दिया है कि उसमें टेस्ट अच्छा आ जाएगा। ये चिकन भून लिया है और अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर थोड़ा भूनेंगे। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। shaljam हमने छोटे छोटे पीसेस में काट लिए हैं। अब तीन कटे हुए आलू इसमें शामिल करेंगे, सब्ज़ मिर्चें डालेंगे और फिर हम इसे पकाएंगे। अब दो चम्मच गरम मसाला इसमें शामिल कर लेंगे। इसमें ज़ीरा और साबुत काली मिर्च भी शामिल कर लेंगे। अब इसमें पानी एक कप शामिल कर देंगे। इसे पकते हुए बारह से पंद्रह मिनट हो गए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। अब हमारे आलू shaljam और चिकन रेडी हो गया है। अब इसे गार्निश कर लेंगे। आप भी बनाएं और इंजॉय करें। यकीनन आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर अपना इजहार करें। अल्लाह ताला आपके और हमारे रिज़्क में बरकतें अता करे और फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ। इसके साथ ही हम इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।